पश्चिम बंगाल की राजनीति में एक बार फिर नोटों के पहाड़ ने दस्तक दी है। पार्थो चैटर्जी और उनसे जुड़े शिक्षा घोटाले के बाद एक बार फिर से टीएमसी विवादों में है। Murshidabad से टीएमसी विधायक जाकिर हुसैन के घर से करीब 10 करोड़ से ज़्यादा रुपए बरामद कर लिए गए हैं। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बुधवार को देर रात जाकिर हुसैन के घर उनकी कई फैक्ट्रियों पर रेड डाली थी। उस रेड के दौरान ही इतना कैश बरामद हुआ था। विधायक ज़रूर दावा कर रहे हैं कि उनके पास इस कैश से जुड़े सारे डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, लेकिन एजेंसियों ने अपनी जांच शुरू कर दी है। आपको बता दें कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कुल 28 जगहों पर रेड मारी थी। उस रेड के दौरान 15 करोड़ रुपए बरामद किए गए हैं। वहां भी 11 करोड़ रुपए तो अकेले Murshidabad में मिल गए, जहां से जाकिर विधायक हैं। बताया जा रहा है कि टीएमसी विधायक का बीड़ी का बड़ा कारोबार है, कई फैक्ट्रियां हैं। उन फैक्ट्रियों पर भी आयकर की नज़र थी। ऐसे में जांच के दौरान वहां भी रेड डाली गई थी। इसके अलावा हुसैन के पास चावलों की एक मिल भी है जो रानीगंज में स्थित है। वहां भी आयकर विभाग का छापा पड़ा है। टीएमसी विधायक के एक करीबी दोस्त के घर पर भी छापेमारी की गई है। अब इस जांच की एक तस्वीर भी सामने आ गई है। उस तस्वीर में नोटों का पहाड़ दिख रहा है। टेबल पर ही नोटों की पांच मंजिली खड़ी कर दी गई है। अब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की इस जांच पर टीएमसी विधायक जाकिर हुसैन ने कहा है कि उन्होंने जांच एजेंसी का पूरा सहयोग किया है, उनकी तरफ से भी पूरा सपोर्ट मिला है। यहां तक कि दावा हुआ है कि उनके पास जो भी कैश मिला है उसके सारे डॉक्यूमेंट उनके पास मौजूद हैं। वे समय समय पर टैक्स जमा भी करते हैं। ऐसे में उन्हें किसी बात का डर नहीं है। वहीं इस कार्रवाई पर टीएमसी नेता कुणाल घोष ने भी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने जोर देकर कहा है कि टीएमसी में शामिल होने से पहले भी जाकिर हुसैन का बीड़ी का बड़ा बिजनेस था। ये जिस प्रकार का व्यापार है, यहाँ पर कैश की ज्यादा जरूरत पड़ती है क्योंकि मजदूरों को पेमेंट देनी होती है। अगर कोई गड़बड़ है तो जांच एजेंसी एक्शन लेगी, लेकिन अभी से ही किसी के पैसे को काला धन बता देना गलत है। पश्चिम बंगाल की राजनीति में एक बार फिर नोटों के पहाड़ ने दस्तक दी है। पार्थो चैटर्जी और उनसे जुड़े शिक्षा घोटाले के बाद एक बार फिर से टीएमसी विवादों में है। Murshidabad से टीएमसी विधायक जाकिर हुसैन के घर से करीब 10 करोड़ से ज्यादा रुपए बरामद कर लिए गए हैं। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बुधवार को देर रात जाकिर हुसैन के घर उनकी कई फैक्ट्रियों पर रेड डाली थी। उस रेड के दौरान ही इतना कैश बरामद हुआ था। विधायक जरूर दावा कर रहे हैं कि उनके पास इस कैश से जुड़े सारे डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, लेकिन एजेंसियों ने अपनी जांच शुरू कर दी है।